Hello students, welcome to your channel Abhinav Singh Biology and I am your biology faculty Abhinav Singh. आज के इस वीडियो में हम लोग Classification of Animal Tissues के बारे में अध्ययन करेंगे। बच्चों, आज का जो टॉपिक है वो हमारा, वो जानने से पहले हमें समझना होगा कि what is tissues, tissues किसे कहते हैं और टिश्यूज कितने तरह के होते हैं। तो Plant Tissue और Animal Tissue. अगर आपको Plant Tissue से संबंधित अगर वीडियो चाहिए तो वो ऑलरेडी मैं बना चुका हूं, वो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहां से विजिट कर सकते हो। आज के इस टॉपिक में हम लोग सिर्फ Animal Tissues को ही डिस्कस करेंगे। Animal Tissues के क्लासिफिकेशन या उनके काइंड्स को डिस्कस करने से पहले हम लोग सबसे पहले जान लें what is tissue. So तो tissue is a group of cells having similar structure and function, या फिर इसको हम कुछ इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं कि tissue is a group of cells performing similar functions. तो ये जो टिश्यूज होते हैं उनका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या होता है कि they have to perform, they have to, since they are composed of multicellular arrangement, it means they are composed of more than one cells, so they have to follow the concept of division of labor. ठीक है, तो बच्चों यहां पर अगर हम टिश्यूज की अगर बात कर रहे हैं तो टिश्यूज से रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजी को भी हमें समझना होगा। जैसे यहां पर एक टर्म है जो कि बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है, वो है Histology. हिस्टो का मतलब होता है टिश्यू, और लॉगी कहीं अगर लिखा रहे तुमको मेंशन होता है तो लॉगी जो है लोगस टर्म से बना है, ग्रीक वर्ड लोगस से बना है, जिसका मतलब होता है to study. So the branch of biology in which we study about tissues and its behaviour is referred as histology. फिर उसके बाद का आप टर्म देख रहे हो वो है हिस्टोजेनेसिस। हिस्टोजेनेसिस का मतलब है, अब यहां देखो हिस्टो का मतलब फिर से टिश्यू और जेनेसिस का मतलब होता है जनरेशन या formation. So the the process of formation of tissues और the process of formation of new new tissues is referred as histogenesis. ठीक है, फिर यहां पर एक टर्म आप यहां पर देख रहे हो, ये ऊपर में यहां पर लिखा गया है, वो है हिस्टोमा। तो देखो जो भी टिश्यू से संबंधित जब भी कोई प्रॉब्लम होता है जहां पर ट्यूमर का सिनेरियो देखा जाता है, डिस्कस किया जाता है, यानी जैसे मान लो बॉडी के कुछ भाग में अगर टिश्यू से संबंधित अगर वह ऑर्गन है और वहां पर अगर कोई ट्यूमर हो जाए, टिश्यूज में कोई ट्यूमर हो जाए, तो उसे उसे हम लोग क्या बोलेंगे, उसे हम लोग बोलते हैं हिस्टोमा है। हिस्टो का मतलब होता है टिश्यू और ओमा का मतलब होता है स्वेलिंग, ओवर स्वेलिंग। ठीक है, तो इसलिए टिश्यूज लोकेशन में जब भी ट्यूमर का फॉर्मेशन होता है तो उसे हम कहते हैं हिस्टोमा। तो ये बेसिक टर्म्स थे। अब first of all who discover tissue, तो आपको जानना चाहिए the father of histology is बाइचैट। जैसा हम लोग जानते हैं कि फ्रांसिस जेवियर बाइचैट जो थे वो उन्होंने ही टिश्यूज को सबसे पहले डिस्कवर किया था, ठीक है। और अगर Animal Tissues की बात करें, Animal Tissues को किसने सबसे पहले डिस्कवर किया था, तो वो थे एक जर्मन बायोलॉजिस्ट और उनका नाम था, आप यहां इमेज देख रहे हो, ये है थियोडोर श्वान, ठीक है। ये जो थियोडोर श्वान है, इन्होंने 1839 में सेल थ्योरी भी लाया था इन्होंने, और इन्होंने ही पेप्सिन, पेप्सिन जो कि एक प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम है, स्टोमक रीजन में पाया जाता है, उसके बायोलॉजी को, उसके बायोलॉजिकल सिस्टम है, उसको उन्होंने पूरी तरीके से डिफाइन किया था, डिस्कवर किया था, ठीक है। अब यहां पर देखो, अगर हम बात करें जब भी Animal Tissues, क्योंकि हमारा आज का टॉपिक है Animal Tissues के काइंड्स के बारे में, क्लासिफिकेशन के बारे में, तो Animal Tissue को कितने भागों में डिवाइड किया गया, यहां पर एक फ्लो चार्ट मेंशन किया गया। सबसे पहले मैं चाहूंगा बच्चों कि आप सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर इसके बाद हम लोग शुरू करते हैं। तो चलिए स्क्रीनशॉट ले लो तुम पहले। I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। यहां पर आप देख रहे हो कि टिश्यू जो है, यानी Animal Tissues पर हम चूंकि फोकस कर रहे हैं, animal tissues are divided into four categories. Animal tissue चार तरह के होते हैं। पहला नर्वस टिश्यू, दूसरा मस्कुलर टिश्यू, तीसरा कनेक्टिव टिश्यू और चौथा एपिथेलियल टिश्यू, ठीक है। अगर हम सबसे पहली बात करें, सबसे फर्स्ट टिश्यू, फर्स्ट टिश्यू क्या है? First category of the animal tissue is nervous tissue. Nervous tissue is a group of nerve cells having similar structure and function. तो नर्वस टिश्यू की जब भी हम बात करते हैं बच्चों, तो नर्वस टिश्यू में क्या होगा, वो किस तरह के सेल्स का कलेक्शन होगा, तो न्यूरॉन्स का कलेक्शन होगा, नर्व सेल्स का कलेक्शन होगा। वहां न्यूरॉन और ग्लिया या माइक्रोग्लिया दो तरह के सेल्स होंगे, यानी एक सेल होगा न्यूरॉन और दूसरा होंगे माइक्रोग्लिया। उनको माइक्रोग्लिया से बेहतर है आप उसको ग्लिया बोलो या फिर न्यूरोग्लिया बोलो। तो न्यूरोग्लिया आप बोलो या फिर न्यूरॉन, इन दोनों तरह के सेल्स के कलेक्शन को ही क्या बोलते हैं, वहां पर नर्वस टिश्यू बोलेंगे। So nervous tissue is a group of nerve cells और glial cells having similar structure and function, ठीक है। तो यहां पर ये नर्वस टिश्यू है। नर्वस टिश्यू के बारे में अगर आपको डिटेल, अगर आपको वीडियो चाहिए तो वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आई बटन पर भी आपको मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट करो। नर्वस टिश्यू पर वीडियो ऑलरेडी बहुत बेहतर तरीके का आपको अवेलेबल है। फिर नर्वस टिश्यू, क्योंकि न्यूरॉन्स के अगर हम स्ट्रक्चर फंक्शन के बारे में हम बात करते हैं तो उसको, उससे रिलेटेड आपको मैंने पहले ही बता दिया कि आप वो वीडियो को जाकर एक बार पहले विजिट करो, फिर आगे का आप, आप वीडियो समझ पाओगे। तो नर्वस टिश्यू के बाद जो सेकंड कैटेगरी है, जो सेकंड टाइप है Animal Tissue का, वो है यहाँ मस्कुलर टिश्यू। आप देख सकते हो मस्कुलर टिश्यू। मस्कुलर टिश्यू जैसा नाम उसी तरह से आपको समझ में आ गया होगा कि muscular tissue is a group of muscle cells having similar structure and function. यानी मस्कुलर टिश्यू में ये असल में किस तरह के सेल्स का कलेक्शन होगा, मसल सेल्स का कलेक्शन होगा। और ये जो मसल सेल्स हैं ये जनरली तीन तरह के होंगे, यानी ये मस्कुलर टिश्यू जो है उसके भी तीन कैटेगरीज है, आप देख सकते हो। पहला यहां पर आप देखो, पहला कैटेगरी क्या है, पहला कैटेगरी है मस्कुलर टिश्यू का, वो कहलाता है स्ट्रिएटेड और इसे ही हम लोग वॉलंटरी भी बोलते हैं या स्केलेटल बोलते हैं। तो स्ट्रिएटेड, वॉलंटरी और स्केलेटल मसल्स, ये first type of muscular tissue हुआ या मसल्स हुए, ठीक है। अब यह क्या है, तो देखो वॉलंटरी का मतलब क्या होता है। वॉलंटरी का मतलब होता है कि कुछ ऐसे मसल्स हमारे बॉडी में हैं, बॉडी के कुछ पार्ट्स में ऐसे मसल्स हैं, जैसे अगर हैंड और लेग्स की हम लोग बात करें यानी लिम्ब मसल्स की बात करें, तो ये ऐसे मसल्स हैं which contraction and relaxation is controlled by our will और सेंट्रल नर्वस सिस्टम। हमारे तंत्रिका तंत्र के द्वारा, हमारे हमारे जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है यानी ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड या हमारी इच्छा के द्वारा इनके कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन, इन मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन कंट्रोल किए जा सकते हैं। ऐसे मसल्स को हम क्या बोलेंगे, वॉलंटरी मसल्स। इन्हें स्ट्रिएटेड मसल इसलिए बोलेंगे क्योंकि इनमें इनको जब माइक्रोस्कोप में जब हम ऑब्जर्व करते हैं तो वहां पर असल में कई सारे स्ट्रिएशन, डार्क बैंड्स और लाइट बैंड्स के अल्टरनेटिव स्ट्रिएशन या बैंड्स हमको नजर आते हैं, इसलिए इनको स्ट्रिएटेड मसल्स बोला जाता है। इनको स्केलेटल मसल इसलिए बोला जाता है क्योंकि ह्यूमन स्केलेटल सिस्टम का मेन जो पार्ट है, आपको ये हमारा जो हैंड है या लेग है, वो वहां पर मौजूद जो मसल्स हैं वो असल में इस कैटेगरी में आते हैं। तो इसलिए इस तरह के मसल्स क्या कहलाए, स्केलेटल, स्ट्रिएटेड और वॉलंटरी मसल्स। सेकंड जो कैटेगरी है वो मस्कुलर टिश्यू का, वो है इनवॉलंटरी मसल्स और स्मूथ मसल्स और अनस्ट्रिएटेड मसल। देखो अनस्ट्रिएटेड इसलिए बोला, स्ट्रिएटेड का अपोजिट, यानी ये ऐसे मसल्स है इनको अगर माइक्रोस्कोप में भी ऑब्जर्व करो तो उसमें कोई भी स्ट्रिएशन, कोई भी बैंड्स, कोई भी डार्क बैंड आपको नजर नहीं आएंगे। ये बिल्कुल स्मूथ है, इसलिए स्मूथ मसल भी बोला। और ये इनवॉलंटरी इसलिए है because this these muscles are not control by our will और सेंट्रल नर्वस सिस्टम। ये हमारी इच्छा से या central nervous system, brain, spinal cord से ये बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं होते। जैसे हमारे जो LIFE PROCESS से रिलेटेड जो भी ऑर्गन्स हैं, उनके जो मसल्स हैं, उनको हम अपनी इच्छा से कंट्रोल नहीं कर सकते। लंग्स है, लीवर है या फिर किडनी है, तो ये सब ऐसे ऑर्गन्स हैं जो कि बहुत ही सेंसिटिव ऑर्गन है, वाइटल ऑर्गन है, LIFE PROCESS मैकेनिज्म से रिलेटेड ऑर्गन्स है, इनके कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन को हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। इसलिए ऐसे ऑर्गन्स में किस तरह का मसल होगा, तो इनवॉलंटरी या अनस्ट्रिएटेड या स्मूथ मसल, ठीक है। अब उसके बाद आप देख रहे हो थर्ड जो कैटेगरी है मसल्स का, वो कहलाता है कार्डियक मसल। कार्डियक टर्म जो है ना, ये असल में हार्ट से लिया गया है, हार्ट से रिलेटेड है। इसका मतलब होता है हार्ट। हार्ट के बारे में जब स्टडी हम करते हैं तो उसको बोलते हैं कार्डियोलॉजी। और हार्ट में मौजूद जो मसल्स होते हैं, हार्ट में मौजूद जो स्पेशलाइज्ड मसल्स होते हैं, उन्हें बोलते हैं cardiac muscles. So cardiac muscles का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या होता है कि इनमें रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन देखा जाता है throughout our life cycle. Last breath, अंतिम सांस तक आप देखोगे क्या कि हमारे हार्ट मसल्स हैं वो लगातार पंप करते रहते हैं, वो लगातार उनमें कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन होता रहता है। तो इस तरह के जो मसल्स होते हैं वो कहलाएंगे कार्डियक मसल्स। तो इससे भी रिलेटेड अगर आपको कोई वीडियो चाहिए तो मस्कुलर टिश्यू पर पूरा डिटेल वीडियो आपको बना हुआ है, डिस्क्रिप्शन में आपको उसके लिंक मिल जाएंगे। अब उसके बाद जो थर्ड टाइप है, वो थर्ड टाइप Animal Tissue का है, वो कहलाता है कनेक्टिव टिश्यू। तो कनेक्टिव टिश्यू को पहले समझाने से पहले थोड़ा हम लोग फोर्थ टाइप के ऊपर जाते हैं, कनेक्टिव टिश्यू को फिर हम लोग थोड़ा बाद में देख लेते हैं। तो फोर्थ टाइप जो है वो Animal Tissue का, वो कहलाएगा epithelial tissue. Epithelial tissue is also known as epidermal tissue, ठीक है। एपिडर्मल टिश्यू को ही हम लोग एपिथेलियम भी कहते हैं। तो एपिडर्मल टिश्यू बोलो, एपिथेलियम बोलो या फिर एपिथेलियल टिश्यू बोलो, तीनों बराबर है, तीनों में से कुछ भी बोल बोलोगे बात एक ही की हो रही है। Epithelial tissue is a group of epithelial cells और outer covering cells having similar structure and function. हमारे बॉडी में या कोई भी एनिमल बॉडी है, एनिमल बॉडी के कई सारे ऑर्गन्स ऐसे हैं, कई सारे वाइटल ऑर्गन्स कैसे ऐसे हैं जिनको जिनके कवरिंग्स और लाइनिंग्स को ये प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराते हैं। ये जो मसल्स होते हैं ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराते हैं। या हमारे बॉडी को ही नहीं बल्कि बॉडी के अंदर के जो भी ऑर्गन्स हैं उन सारे ऑर्गन्स को, हमारे बॉडी को भी ये पूरी तरह से प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराते हैं और कई दूसरे भी काम करते हैं जैसे एब्जॉर्प्शन का, सिक्रीशन का या फिर कई और भी तरह के। एपिथेलियल टिश्यू से रिलेटेड भी अगर आपको कोई वीडियो चाहिए तो उसके भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे, आई बटन पर भी आपको है, वो आप वहां से चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ क्या है, एपिथेलियल टिश्यू जो है ये दो तरह के होंगे, एपिथेलियम दो तरह के, एक कहलाएगा सिंपल एपिथेलियम और दूसरा कहलाएगा कंपाउंड एपिथेलियम। कंपाउंड को ही हम स्ट्रिएटेड एपिथेलियम भी बोलते हैं। देखो एपिथेलियल टिश्यू क्या है, एपिथेलियल सेल्स का ग्रुप है ना। अगर एपिथेलियल सेल्स जो है वो उनका अगर सिंगल अरेंजमेंट होगा, सिंगल लेयर में वो अगर अरेंज है, सिंगल लेयर में ही, सिंगल उसी पैटर्न में अगर अरेंज्ड है, तो इस तरह के, इस तरह से जो एक सिंगल लेयर्ड अरेंजमेंट जो बनता है उसे हम लोग बोलेंगे सिंपल एपिथेलियम। और अगर वही अगर मल्टीपल अरेंजमेंट हो गया, एक दूसरे पर सेल्स चढ़े रहेंगे, मल्टीपल एक से ज्यादा लेयर्स बनेंगे, तो इस तरह के एपिथेलियल टिश्यू को हम क्या बोलेंगे, कंपाउंड या स्ट्रिएटेड एपिथेलियम बोलेंगे। ये जो सिंपल एपिथेलियम हो या कंपाउंड एपिथेलियम हो, ये दोनों भी तीन तरह के होते हैं। ये एपिथेलियल सेल्स के शेप पर, शेप पर आधारित है। अगर एपिथेलियल सेल्स जो है वो फ्लैट लाइक है, फ्लैट शेप है उन सेल्स का, तो कहलाएंगे स्क्वैमस। अगर वो क्यूब लाइक है तो कहलाएंगे क्यूबॉइडल। और अगर वो कॉल्यूमनर है यानी पिलर लाइक है, टॉल पिलर लाइक है सेल्स, तो वो कहलाएंगे कॉल्यूमनर। तो इस तरह से ये ये तीनों क्या होते हैं या ये कहां कहां पाए जाते हैं, इससे संबंधित आपको वीडियो अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन में, आप उसको देख लो। अब हम बात करते हैं Animal Tissue के फोर्थ टाइप को। Animal Tissue का जो फोर्थ टाइप है और लास्ट टाइप है, इसे हम लोग जो, जो कि हमने फोर्थ टाइप पहले बता दिया था, अभी हम थर्ड टाइप की ओर बढ़ रहे हैं। तो थर्ड जो टाइप है वो कहलाएगा कनेक्टिव टिश्यू। जैसा इसका नाम है आपको समझ में आ रहा है, a group of connecting cells having similar structure and function is referred as connective tissue. यानी इसमें जो भी सेल्स हैं वो असल में ये पूरे बॉडी में, हमारे पूरे बॉडी में पाए जा रहे हैं। इनका जो ओरिजिन है वो मेसोडर्मल होता है, यानी ये बॉडी के मिडिल लेयर से ये ओरिजिनेटेड है। और ये जो ये जो कनेक्टिव टिश्यू है, नाम से ही समझ में आ रहा है कि हमारे बॉडी के कई सारे ऑर्गन्स को ही नहीं पूरे बॉडी के सिस्टम को ये कनेक्ट करके रखता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। जो कनेक्टिव टिश्यू है, यह कनेक्टिव टिश्यू भी दो तरह का होता है, एक है कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर और दूसरा है special tissue. Connective tissue proper जो है यह भी दो तरह का है, उसमें जो फाइबर्स हैं वो अगर या तो लूजली अरेंज्ड होंगे या फिर क्लोजली अरेंज्ड होंगे। अगर उनमें जो फाइबर्स हैं वो अगर लूजली अरेंज्ड हैं तो उस तरह का कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर क्या कहलाएगा, लूज कनेक्टिव टिश्यू। और इनमें जो फाइबर्स हैं दूर दूर बिखरे होंगे। जबकि दूसरा कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर जो है इसे हम लोग बोलेंगे डेंस कनेक्टिव टिश्यू, क्योंकि इसमें जो फाइबर्स हैं वो क्लोजली अरेंज्ड है, क्लोजली पैक्ड है, एक दूसरे से चिपके हुए हैं, सटे हुए हैं, ठीक है। तो इसलिए इसको क्या बोला, डेंस कनेक्टिव टिश्यू या डेंस कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर भी बोल सकते हैं। अब यह जो डेंस कनेक्टिव टिश्यू है यह दो तरह का है, एक है डेंस कनेक्टिव टिश्यू रेगुलर और दूसरा है dense connective tissue irregular. Dense connective tissue regular है मतलब उसमें जो फाइबर्स हैं वो उनमें रेगुलर पैटर्न देखा जाएगा, रेगुलर क्लोजनेस देखा जाएगा, रेगुलर अरेंजमेंट देखा जाएगा। और ये जो डेंस कनेक्टिव टिश्यू रेगुलर भी दो तरह का, एक कहलाएगा टेंडन और दूसरे कहलाएंगे लिगामेंट। अब tendon, tendon is also known as white fibrous connective tissue, whereas ligament is also known as yellow fibrous connective tissue. Colour के आधार पर है। अब देखो, tendon is the connective tissue which connects bone and muscle, whereas ligament is the connective tissue which connects two different bones. अगर दो बोन आपस में जुड़ रहे हैं तो उसको कौन जोड़ेगा, लिगामेंट। और एक बोन और एक मसल को कौन जोड़ेगा, तो वो जोड़ेगा टेंडन जोड़ेगा। तो इस तरीके से टेंडन और लिगामेंट, टेंडन में एक्चुअली क्या होता है, कोलेजन ज्यादा होता है इसलिए व्हाइट फाइब्रस होता है वो, और लिगामेंट जो है वहां पर लिगामेंट में वहां पर कोलेजन जो है कम है इसलिए वहां पर इलास्टिन फाइबर ज्यादा है इसलिए वो येलोविश हो जाता है। तो इसके बारे में हालांकि हम लोग आगे भी पढ़ेंगे, आगे भी जानेंगे। तो यहाँ पर डेंस कनेक्टिव टिश्यू रेगुलर दो तरह का, एक टेंडन और दूसरा लिगामेंट। अगर और डेंस कनेक्टिव टिश्यू इरेगुलर क्या होगा, तो उसके एग्जांपल होंगे स्किन, जो इरेगुलरली हमारे बॉडी में यहां वहां पूरे बॉडी में अरेंज्ड होते हैं। देखो हमारे इस पूरे बॉडी का, एनिमल बॉडी का मोस्ट स्प्रेड टिश्यू अगर कोई है तो ये कनेक्टिव टिश्यू ही है। अब कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर का एक टाइप मैंने बताया था, वो जिसमें फाइबर्स लूजली अरेंज थे, वो था loose connective tissue. Loose connective tissue भी दो तरह का, एक एरियोलर और दूसरा adipose. Areolar connective tissue is placed just between our skin and muscle. हमारे स्किन के नीचे होगा, स्किन और मसल के बीच में पाया जाएगा। कौन?
एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू। जबकि दूसरा जो कनेक्टिव टिश्यू है जिसे हम लोग एडिपोज बोलते हैं, adipose connective tissue is a group of adipocytes और fat storing cells having similar structure and function. इसमें फैट स्टोरिंग सेल्स हैं, यानी इनका काम से, नाम से समझ में आया कि किसको स्टोर करेंगे, फैट को स्टोर करेंगे, लिपिड को स्टोर करके रखेंगे, ठीक है। तो ये फैट स्टोरिंग सेल्स को बोला एडिपोसाइट्स, और उनके कलेक्शन से जो टिश्यू फॉर्म हो रहा है उसे बोल रहे हैं एडिपोज टिश्यू। जो भी हमारे बॉडी में जो मस्कुलर पार्ट होगा, जो भी गुलगुल थुलथुल वाला जो इलाका होगा, तो वो सब वहां पर कौन सा टिश्यू प्रेजेंट है, वहां पर एडिपोज टिश्यू प्रेजेंट है, ठीक है। अब उसके बाद ये तो था कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर। अगर हम बात करें कि दूसरे टाइप यानी कनेक्टिव टिश्यू के दूसरे टाइप स्पेशल टिश्यू के बारे में, तो स्पेशल टिश्यू भी दो तरह का, एक है एक है स्केलेटल। स्केलेटल देखो इसको कंफ्यूज मत करना है, स्केलेटल मस्कुलर टिश्यू नहीं है, यहां पर स्केलेटल अलग है, ये स्केलेटल कनेक्टिव टिश्यू है। तो skeletal connective tissue is of two types. Special tissue दो तरह का, एक स्केलेटल और दूसरा फ्लूइड। स्केलेटल को हम लोग सॉलिड भी बोलते हैं, सॉलिड भी बोल सकते हैं, या तो यह जो स्केलेटल कनेक्टिव टिश्यू ये दो तरह का, एक बोन और दूसरा कार्टिलेज। हमें पता है कि हमारे बॉडी में एडल्ट ह्यूमन में 206 बोन्स है। एक वीडियो में एक अगला हम लोग एक ऐसा सीरीज हम लोग ला रहे हैं जिसमें हम लोग ह्यूमन स्केलेटल सिस्टम के बारे में डिस्कस करेंगे बच्चों। वहां पर हम लोग, मैं बताऊंगा आपको कि कैसे हमारे बॉडी में कितने 206 बोन्स कहां कहां प्रेजेंट है। टोटल मैं काउंट करके तो आपको मैं गिना दूंगा, आप बहुत अच्छे से आराम से उस वीडियो को आप देख पाओगे। तो बोन्स जो है एडल्ट ह्यूमन में 206 होते हैं। हाँ, ये जब कोई इन्फेंट बेबी है, नया जो नवजात शिशु है, उस अवस्था में उसके बॉडी में 300, 270 से 300 बोन्स पाए जाते हैं। और कार्टिलेज जो हमारे बॉडी में है वो बोन्स के कंपैरिजन, बोन और कार्टिलेज को जो हम कंपेयर करते हैं तो बोन्स हार्डर होते हैं, ये कैल्शियम फॉस्फोरस से बने होते हैं, और कार्टिलेज जो होते हैं ये सॉफ्टर होते हैं। और बोन जो होते हैं, बोन बोन जो कि यह हमारे बॉडी का हार्डेस्ट टिश्यू है, हमारे बॉडी का अगर कोई हार्डेस्ट टिश्यू बोले कौन है तो ये बोन है। और यह जो हार्डेस्ट टिश्यू बोन है, इसमें कौन से, इसमें जो सेल्स प्रेजेंट होते हैं उनको ऑस्टियोसाइट्स बोलते हैं। और इसमें एक स्पेशल प्रोटीन होता है जिसे ऑसिन प्रोटीन बोलते हैं, ओसिन प्रोटीन। जबकि कार्टिलेज जो है उसमें जो सेल्स प्रेजेंट होते हैं उन्हें कॉन्ड्रियोसाइट्स बोलते हैं, ठीक है। और उसमें जो प्रोटीन्स होते हैं उन्हें कॉन्ड्रोप्रोटीन्स कहा जाता है। और ये बोन और कार्टिलेजेस के बारे में हालांकि हम लोग आगे भी जानेंगे। ये बोन और कार्टिलेजेस जो हैं ये स्केलेटल स्केलेटल कनेक्टिव टिश्यू के पार्ट थे। और स्केलेटल कनेक्टिव टिश्यू किसका पार्ट था? ये स्पेशल टिश्यू का पार्ट है। स्पेशल टिश्यू का जो दूसरा पार्ट है, दूसरा टाइप है, उसे हम लोग बोलते हैं फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू या vascular tissue. Fluid connective tissue नाम से समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर फ्लूइड, ये फ्लूइड नेचर का है, फ्लूइडी नेचर का है, यानी इसका स्टेट्स ऑफ मैटर कैसा है, स्टेट्स ऑफ मैटर इसका फ्लूइड है। ये दो तरह के होंगे, या तो लिम्फ होगा या फिर ब्लड होगा। अब ब्लड जो है हमारे बॉडी का ये बहुत ही जबरदस्त फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है। इसके बारे में हम लोग जानते भी हैं कि ब्लड का पीएच वैल्यू जो है ये 7.4 होता है, यानी बेसिक नेचर का होता है। और ब्लड भी दो दो तरह के इसके कंपोनेंट्स होते हैं, यानी एक ब्लड का जो फ्लूइड पार्ट होता है उसे हम लोग प्लाज्मा बोलते हैं, जो कि ब्लड का 55 से 60 परसेंट एरिया कवर करता है, जबकि 35 से 40 परसेंट एरिया कौन कवर करता है? कॉर्पसल्स, ये ब्लड सेल्स है। तीन तरह के ब्लड सेल्स होते हैं, एक कहलाता है आरबीसी रेड ब्लड सेल, इसे हम लोग इरिथ्रोसाइट भी बोलते हैं। दूसरा कहलाता है डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल, इसे हम लोग ल्यूकोसाइट भी बोलते हैं। और तीसरा कहलाता है प्लेटलेट्स, इसे हम लोग थ्रोम्बोसाइट भी बोलते हैं। देखो प्लेटलेट का काम क्या है, प्लेटलेट हमारे बॉडी के अंदर में जब है तो ये हमारे बॉडी में प्लाज्मा के फ्लूइडिटी को मेंटेन रखेगा, लेकिन जैसे ही कोई इंजूरियल कंडीशन हो जाए, एक्सीडेंट हो जाएगा, उस कंडीशन में ये प्लेटलेट जो है तुरंत ब्लड को क्या करा देगा, क्लॉट करा देगा, ठीक है। और वहीं पर डब्ल्यूबीसी क्या है, डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल जिसे ल्यूकोसाइट हमने कहा, ये हमारे बॉडी का सोल्जर है, ये सोल्जर है हमारे बॉडी का इम्यूनिटी जनरेटर, इम्यूनिटी डेवलपर है, हमारे इम्यून सिस्टम को ये क्या करता है, स्ट्रॉन्गर करता है। अभी जो कोरोना कोविड नाइनटीन की बात हो रही है, डिजीज की बात हो रही है, इसमें इम्यूनिटी पर बहुत ज्यादा फोकस किया जा रहा है। यहाँ डब्ल्यूबीसी काउंट बढ़ाने की बात की जा रही है, प्लेटलेट काउंट बढ़ाने की बात की जा रही है। वहीं पर एक और एक और जो ब्लड सेल है, इसे हम लोग ने कहा RBC erythrocyte. RBC red blood cell में क्या प्रेजेंट है, असल में यहाँ पर हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है, रेस्पिरेटरी पिगमेंट एक हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है, जो ब्लड के कलर को रेड भी रखेगा और ये ऑक्सीजन का सप्लाई पूरे बॉडी में करेगा। हालांकि इसको ब्लड को भी हम लोग अच्छे से कवर करेंगे अगले वीडियो में। और फिर यहां पर एक लिम्फ भी है, लिम्फ जो है ये एक्स्ट्रा सेलुलर, ये एक ऐसा फ्लूइड है, एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है जो कि ब्लड वेसल कैपिलरी में ही फॉर्म होता है। कैसे फॉर्म होता है वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो ये था बच्चों, यहां पर हम लोगों ने ये Animal Tissue का पूरा क्लासिफिकेशन जो है ये हम लोगों ने बहुत अच्छे से बेहतर तरीके से डिस्कस कर लिया कि Animal Tissue कितने तरह के होते हैं, कौन ये चार तरह के जो Animal Tissue होते हैं, nervous tissue, muscular tissue, connective tissue और एपिथेलियल टिश्यू, ये भी कितने तरह के होते हैं, ये सब हमने डिस्कस किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कनेक्टिव टिश्यू को स्टार्ट करेंगे, क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी जो है नर्वस टिश्यू और एपिथेलियल टिश्यू डिस्कस कर रखा है। अब कनेक्टिव टिश्यू और मस्कुलर टिश्यू को हमको डिस्कस करना बाकी रह गया, तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कनेक्टिव टिश्यू को हम लोग डिस्कस करेंगे। आई होप आपको ये वीडियो बहुत बेहतर लगा होगा। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो और फटाफट अपने जो भी फ्रेंड्स हैं उनको शेयर, उनको शेयर कर दो ताकि वो भी बेनिफिटेड हो सके। और एक और हाँ, एक और बात है बच्चों कि जब भी सब्सक्राइब करो तो उसके बगल में जो बेल का जो घंटी है उसे जरूर क्लिक कर दिया करो। उससे क्या होगा कि हमारे जो फ्यूचर वीडियोज हैं जब भी मैं अपलोड करूंगा तो फटाफट तुरंत आपको नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगा। उससे आप अपनी पढ़ाई को इस लॉकडाउन पीरियड में भी बेहतर तरीके से आप जारी रख पाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, thanks a lot, God bless you, जय हिंद।